अगली खबर जयपुर से आ रही है। bjp के प्रदेश अध्यक्ष cp Joshi जयपुर में हैं। गांधीनगर आवास पर वो मौजूद हैं। bjp के प्रदेश अध्यक्ष cp Joshi नेताओं से हार और जीत को लेकर, चुनाव प्रबंधन को लेकर फीडबैक ले रहे हैं। जोशी ने चुनाव में bjp को पूर्ण बहुमत मिलने का दावा किया है। bjp प्रत्याशी समेत कार्यकर्ताओं ने भी जोशी से मुलाकात की है। वरिष्ठ नेता देवी सिंह भाटी, जितेंद्र गोठवाल, बाबू सिंह राठौड़, मंजू शर्मा और ऐसे अलग अलग नेताओं से उन्होंने मुलाकात की है। हमारे सहयोगी विष्णु शर्मा इस वक्त जुड़ गए हैं मेरे साथ और वो मौजूद हैं जयपुर में। सीधे मैं विष्णु का रुख कर लेता हूं। Vishnu, over to you.
बिल्कुल हार्दिक, आपको बता दूं कि अब आज तेलंगाना में मतदान हो जाएगा और उसके बाद एग्जिट पोल शुरू हो जाएंगे। एग्जिट पोल से पहले भी लगातार bjp नेता हैं वो तमाम दावे करते रहते हैं कि भाजपा की सरकार बन रही है। बहुमत का आंकड़ा उन्होंने 135 बताया है। मेरे साथ bjp प्रदेश अध्यक्ष CP Joshi हैं, उनसे बात करते हैं। लगातार आज एग्जिट पोल भी आने वाले हैं और लगातार तमाम जो राजनीति के पंडित हैं वो bjp की सरकार बता रहे हैं। क्या कारण है, क्यों किन मुद्दों पर bjp वोट दिए हैं जनता ने?
देखिए, जनता का स्पष्ट मत था कि 2018 में एक जिस प्रकार से वादे किए गए उन वादों को पाँच वर्ष तक नहीं निभाया गया। फिर पाँच वर्ष में जो सुशासन देना चाहिए था वो सत्ता में बैठे लोगों ने सिर्फ और सिर्फ अपना उल्लू सीधा किया, कुर्सी बचाई और भ्रष्टाचार किया। हर वर्ग त्रस्त दिखा। तो ऐसे में राजस्थान की जनता ने जिनके साथ वादा खिलाफी हुई, जिनकी सुरक्षा नहीं कर पाए, जिनके साथ न्याय नहीं कर पाए, जिनको रोजगार देना चाहिए उनके साथ वादा खिलाफी की, सनातन को गाली दी, कहीं न कहीं हर वर्ग इस सरकार से त्रस्त था। तो उसका खामियाजा जनता ने भी कमर कस के बैठी थी जनता, और 25 तारीख को अपना हिसाब चुकता किया।
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का कहना है कि bjp के पास कोई मुद्दे नहीं थे, केवल हिंदू मुस्लिम के आधार पर उन्होंने चुनाव लड़ा। वहीं congress प्रदेश अध्यक्ष कहते हैं कि इनके पास मुद्दे नहीं थे, पेपर लीक जैसा कोई मुद्दा था ही नहीं, ये तो bjp का क्रिएट किया हुआ था, इसके अलावा अन्य कोई मुद्दे उनके पास थे ही नहीं।
मैं इन नेताओं से पूछना चाहता हूँ, बाबूलाल कटारा को आरपीएससी का मेंबर क्या bjp के लोगों ने बनाया था? क्या उनसे पौने दो करोड़ bjp के लोगों ने लिए थे? क्या डॉक्टर जारोली वो कह रहे थे कि ये डोर ऊपर तक है, किसके पास है? bjp के लोगों के पास थी उनकी डोर, किसने बनाया उनको बोर्ड का चेयरमैन? गोपाल केसावत क्या पूर्व मंत्री congress पार्टी का था या किसी और पॉलिटिकल पार्टी का था? सुरेश ढाका को किसने बचाया? सलमान खुर्शीद को एडवोकेट किसने बनवाया? तो ये जनता सब जानती है। आप समझ रहे हो कि पब्लिक कुछ, पब्लिक सब जानती है। आपका असली चेहरा जनता के सामने आ गया कि किस प्रकार से पाँच साल आपने भ्रष्टाचार की सारी सीमाएं पार कर दी।
हिंदू मुस्लिम को लेकर मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि उनके पास हिंदू मुस्लिम के अलावा कोई मुद्दा नहीं था।
देखिए, आप अगर सनातन को गाली दोगे, आप भगवा पर प्रतिबंध लगाओगे या भगवान श्री राम का नारे लगाने वाले पर एफआईआर लॉन्च करोगे और आप पलायन पर कहीं न कहीं दहशत फैलाने वाले लोगों के साथ खड़े रहोगे, एक त्यौहार पर बिजली दोगे, दूसरे त्यौहार की चिंता नहीं करोगे, तो निश्चित रूप, रूप से कहीं न कहीं।